काफी टाइम के बाद में निकॉन ने अपने मिररलेस कैमरास के लिए कुछ affordable लेंसेज को निकाला है और उसी में से एक लेंस है 2875 f2.8 Lens. वैसे तो ऑलरेडी निकॉन के पास में एस सीरीज का 2470 f2.8 Lens है, साथ ही f4 lens भी है, पर यहां पर इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि 28-75 f2.8 Lens कैसा है। तो ये है निकॉन का 28-75 f2.8 Lens. तो अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफी स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी है, बिल्कुल प्रोफेशनल लुकिंग लेंस है ये। और यहाँ पर इसका अगर हम माउंट देखें तो माउंट भी फुल मेटल है। यूजुअली होता ही है कि जब प्राइस कम होता है तो लेंसेज के जो माउंट होते हैं वो प्लास्टिक के हो जाते हैं, पर यहाँ पर ये फुल मेटल है। यहाँ पर अगर हम ये देखें तो लेंस जो है वो इंटरनली जूम नहीं करता है, वो एक्सटर्नली जूम करता है। यहाँ से बैरल इस तरीके से इसके अंदर बाहर आता है। इसके ऊपर कोई भी एक्स्ट्रा यहाँ पे बटन नहीं दिया हुआ है। अगर आप कंपेयर करें 2470 f2.8 Lens से, सो इसके ऊपर डिजिटल डिस्प्ले नहीं है। सो एक बिल्कुल बेसिक सिंपल लुकिंग लेंस है। यहाँ पर एक रिंग है जिसको कि आप प्रोग्राम कर सकते हैं। वेट इसका काफी कम है, इसका जो साइज है 2470 f2.8 के मुकाबले वो भी छोटा है। सो ओवरऑल ये लेंस जस्टिफाई करता है अपने प्राइस को। अब अगर आप प्राइस की बात करेंगे तो 2470 f2.8 S series के लेंस के मुकाबले इसका प्राइस बिल्कुल आधा है। तो अब एक बार इस लेंस को यहाँ पे रख देते हैं और अब हम बात करते हैं इस लेंस के फीचर्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके वेट की। तो इसका जो वेट है वो है लगभग 550 ग्राम। सो 2470 f2.8 Lens के मुकाबले ये हल्का है, लेकिन 2470 f4 जो किट लेंस आता है उसके मुकाबले ये थोड़ा सा हैवी है। इसका जो अपर्चर है वो अपर्चर f2.8 से f22 तक जाता है और ये लेंस जो है वो कंप्लीटली वेदर शील्ड है। सो आप इसको हल्की फुल्की बारिश में या डस्ट के अंदर भी बिना सोचे समझे आप इसको यूज कर सकते हैं। पर एक चीज का ध्यान रखना, लेंसेज को केयर करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये नहीं कि आपने इसको पानी में डाल दिया है, बिल्कुल पानी में ले गए और उसके बाद आप कहते हो कि लेंस खराब हो गया। अगली चीज है इस लेंस की कोटिंग। इस लेंस के ग्लास के ऊपर फ्लोराइन कोटिंग है, जिससे जो थंब इंप्रेशन यूजुअली आ जाते हैं या वाटर ड्रॉपलेट्स के जो मार्क रह जाते हैं वो इस लेंस के ऊपर से इजीली साफ हो जाते हैं। इनफैक्ट थंब इंप्रेशन इतनी आसानी से नहीं आता, which is a very good thing. अब एक चीज ऐसी है जो हर कोई जानना चाहता है कि इस लेंस का बुके कैसा है। सो, इस लेंस का जो डायफ्राम है उसके अंदर 9 ब्लेड्स हैं, जिसकी वजह से जो इसका बुके है वो काफी स्मूथ है और बहुत ही परफेक्ट पैटर्न क्रिएट करता है। अब बात करते हैं इस लेंस की इमेज क्वालिटी के बारे में, because finally वही सबसे ज्यादा मैटर करती है। हालांकि ये एस सीरीज का लेंस नहीं है, पर इसकी जो इमेज क्वालिटी है वो काफी इंप्रेसिव है। सेंटर में एब्सोल्यूट शार्प है। ओवरऑल जो इसकी इमेज है, इसका जो बुके है, वो सब चीजें बिल्कुल परफेक्ट हैं। इमेज क्वालिटी के बाद में दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है एक लेंस का फोकसिंग सिस्टम।
सो ये लेंस जब मैंने यूज किया तो इसका फोकस मुझे किसी भी तरीके से स्लो नजर नहीं आया। एब्सोल्यूट फास्ट प्रिसाइज फोकस है इस लेंस का। पर डेफिनेटली अगर आप इसको कंपेयर करेंगे 2470 f2.8 S lens के मुकाबले तो ये डेफिनेटली थोड़ा सा स्लो है। पर अगर आप इसको कंपेयर करेंगे F4 lens के मुकाबले तो ये काफी फास्ट है। एक और चीज यहाँ पर है वो ये कि इसका जो फोकसिंग सिस्टम है वो बहुत ही साइलेंट है, तो आप इसको वीडियो पे आराम से यूज कर सकते हो, आपको फोकसिंग की आवाज वहां पे सुनाई नहीं देगी। अब जब हम ऑटो फोकस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एक चीज और मैं ऐड कर देता हूं कि इसका जो मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। सो 28 mm पर इसका मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस है 0.63 फीट, वहीं 75 mm के ऊपर इसका मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस है 1.28 फीट। यानी कि आप मैक्रो लेंस की तरह इसको सब्जेक्ट के काफी ज्यादा क्लोज लेकर के जा सकते हो और बहुत ही डिटेल्ड शॉट्स कैप्चर कर सकते हो। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये लेंस आपको खरीदना चाहिए? तो मेरा जवाब है हाँ, क्योंकि जिस प्राइस टैग के अंदर आपको ये लेंस मिल रहा है उसके हिसाब से इसकी जो इमेज क्वालिटी है वो एब्सोल्यूट परफेक्ट है। पर डेफिनेटली अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं 2470 f2.8 lens, तो ये लेंस किसी भी तरीके से उस लेंस को रिप्लेस नहीं कर सकता। स्पेशली अगर आप Z7 II use कर रहे हैं तो मैं आपको कहूंगा कि आपको 2470 f2.8 S line lens की तरफ जाना चाहिए। अगर आप मुझसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then please do subscribe this channel.